How social media ruined wrestling, that's the major problem.
Ladies and gentlemen.
Well तो hey guys, welcome to the my channel, my name is Pankaj. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सोशल मीडिया ने कैसे रियून कर दिया है प्रो Wrestling इंडस्ट्री को। सो now let's start करते हैं वीडियो को। वेल तो जैसा कि तुम लोगों को पता है कि सोशल मीडिया का आजकल बहुत ही ज़्यादा मतलब क्रेज़ रहता है और जो कि Wrestling है और Wrestling को ये बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट कर देता है। जैसा कि हम लोग किसी भी Wrestling प्रमोशन को ले ले, चाहे वो WWE हो, चाहे वो AEW हो, चाहे वो NJPW हो या फिर कोई इंडी प्रमोशंस हो। वेल जिसकी वजह से मतलब कितने सारे प्रमोशंस को या फिर WWE को अपने स्टोरी लाइन्स में बदलाव करने पड़ गए हैं या फिर उनकी स्टोरी लाइन का भांडा फूट गया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग थिंग्स थी। सो वेल फर्स्ट थिंग की तरफ चलते हैं, जो कि सबसे ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम है सोशल मीडिया से, और वो है कोई भी चीज़ें लीक होने के बारे में। वेल तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हाल ही फिलहाल में हमें पता चलता है कि कभी ये मैच का रिजल्ट लीक हो गया, कभी पता चलता है कि इनका रिटर्न लीक हो गया, ये लीक हो गया, वो लीक हो गया। मतलब ये Wrestling में भी बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होते रहता है, हर एक प्रमोशंस को प्रॉब्लम होता है, चाहे वो WWE हो या फिर AEW हो। वेल तो WWE को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ा है जब से सोशल मीडिया मतलब आया हुआ है। वेल तो जैसा कि तुम लोगों को पता है कि कितने मतलब सुपरस्टार्स जो कि बड़े बड़े सुपरस्टार्स का प्लान्स करके रखती है WWE and उनका रिटर्न तो यहाँ पे हमें लीक पहले ही देखने को मिल जाता है कि भाई ये सुपरस्टार हमें रिटर्न देखने को मिल सकता है, इस सुपरस्टार को यहाँ स्पॉट किया गया है, ये सुपरस्टार को वहाँ स्पॉट किया गया है। एंड उसके बाद कितने मैचेस के अंदर रिजल्ट्स भी लीक हो जाते हैं। जैसा कि तुम सभी लोग जानते हो, हमें बहुत सारे ऐसे मैचेस थे जिसका रिजल्ट्स हमें लीक करते हुए दिखाई दिए थे एंड कुछ ऐसे मतलब अंदर के ही लोग होते हैं जो लीक कर देते हैं। सो ये बहुत ही ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम हो जाता है। एंड सोशल मीडिया पे कभी कभी तो जो चीज़ें टेप्ड होती हैं, जैसे कि WWE कोई शोज़ जो होता है वो टेप्ड करवाती है, तो उन शोज़ का कोई भी सोशल मीडिया पे मतलब लीक कर देता है उस चीज़ को। एंड नेक्स्ट वन उसके फ़ोटोज़ लीक करना हो गया या फिर किसी भी किसी तरीके से उस चीज़ को लीक कर देता है, जो कि सबसे बेकार थिंग है। एंड नेक्स्ट वन, किसी भी चीज़ का हमें स्पॉइलर सबसे पहले देखने को मिल जाता है, जहाँ पे किसी के रिटर्न का स्पॉइलर हो गया या फिर हमें कहीं भी थिंग मतलब किसी मैच का स्पॉइलर होगा, इस पेपर में हमें क्या क्या स्पॉयलर्स हमें देखने को मिलेंगे इस मैच के। सो ये सारी थिंग्स हमें देखने को मिल जाती है Wrestling के अंदर। और यहाँ पे हमें मतलब यही सबसे ज़्यादा मेजर इफेक्ट करती हैं Wrestling के अंदर। वेल पहले के ज़माने में अगर तुम्हें बता दूँ कि 90s के या फिर हम बता दें 2000 पहले के या फिर 2008 या 10 तक की हमें ये सब चीज़ें नहीं पता थी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स भी होते हैं वो स्पॉयलर्स बताते फिरते हैं। ऐसा खुद नहीं, मैं भी खुद हूँ उसमें से, मतलब अब इसी के ऊपर व्यूज़ आते हैं तो हमें स्पॉइलर बताना पड़ जाता है। एंड हर एक चीज़ों के स्पॉइलर यहाँ पे हमें मिल जाते हैं, जिसकी वजह से मतलब हर एक चीज़ें लीक हो जाती हैं। एंड पेपर उसमें क्या होने वाला है वो सारी थिंग्स पता चल जाती हैं। एंड पहले के टाइम पे हमें ये थिंग्स नहीं देखने को मिलती थी, क्योंकि उस टाइम पे सोशल मीडिया नहीं था, ना कि 2000 के टाइम पे एंड ना 2008 एंड 2010 के टाइम पे इंडिया के अंदर हमें यहाँ पे भी नहीं मालूम पड़ता था। उस टाइम पे Wrestling हमारे लिए रियल थी और यहाँ पे इंडिया में तो और भी बहुत सारे लोगों को रिसेंटली पता चला कि WWE scripted thing है। एंड उसके पहले 2010 या 2000 उसके पहले हमें मतलब WWE एकदम रियल लगती थी एंड कोई भी रिटर्न्स और किसी के भी हमें स्पॉयलर्स नहीं मिलते थे। तुम इमेजिन करो मतलब ये सुपरस्टार हमें देखने को मिलने वाला है, तुमने सोचा भी ना हो। हमें मतलब उस टाइम पे अजम्पशन नहीं लगाते थे, स्पेकुलेशन नहीं लगा पाते थे कोई हमें स्पॉयलर्स नहीं देखने को मिलता था कि ये सुपरस्टार हमें देखने को मिलेगा। अगर देखो सोचो अगर कोई मतलब सुपरस्टार का हमें रिटर्न देखने को मिले और उसके बारे में तो पता ही ना हो, सो वो कितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग और कितना इंपैक्टफुल मतलब रिटर्न हमें जो कि जाना जाता है। बट यहाँ पे आजकल सोशल मीडिया के टाइम पे हमें हर एक चीज़ें मालूम पड़ जाती है कि किसका रिटर्न देखने को मिलने वाला है और इस मैच का क्या रिजल्ट हो गया। वेल जैसा कि हमें थिंक पता है कि कुछ सारे रिजल्ट्स भी मतलब कितने कितने पेपर्स तो लीक हो जाते हैं डब्ल्यू के अंदर के स्क्रिप्ट के पेपर्स, जो कि बहुत ज़्यादा मतलब बेकार थिंग हो जाती है। एंड यहाँ से ये सारी चीज़ें जो Wrestling को वो रियून कर देती हैं। एंड प्लस यहाँ पे एक और थिंग हमें देखने को मिलती है, फैंस की तरफ से जो रिएक्शन देखने को मिलता है, जो कि इसके बाद जो स्पॉयलर्स ये सारे मिल जाते हैं, तो फैंस की तरफ से हमें रिएक्शन देखने को मिलता है कि ये स्टोरी लाइन बोरिंग हो चुकी है, ये चीज़ें बोरिंग हो चुकी है। बट यहाँ पे कंप्लेन नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे जब WWE अच्छे खासे तरीके से हमें वो चीज़ दे रही है, हम उस चीज़ को एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, हम डायरेक्ट स्पॉयलर्स और ये सारी थिंग्स को देखने लगते हैं, जिसकी वजह से हमें Wrestling में वो मज़ा नहीं आ पाता जो पहले के टाइम पर हमें मज़ा आता था। एंड now कि यही सारी थिंग्स की वजह से सोशल मीडिया पूरा रियून करते आया है। एंड WWE जो चीज़ें प्लान करती है वो सारे प्लान्स भी रियून हो जाते हैं, जो कि हमें जैसा कि तुम्हें पता ही है कि जो सोशल मीडिया पर हमें देखने को मिला था, जो रिंग के अंदर से जो कि ब्रे वाइट का निकलना, वो सारी थिंग्स भी रियून हो गई थी। एंड इसके बाद तो जो हमें सेगमेंट्स देखने को मिलते थे वो सारे रियून्स हो गए। एंड Wrestling के अंदर जो हमें प्रोमोज जो मतलब मारते थे वो सारी थिंग्स हमें जो देखने को मिलती थी, Wrestling देखने को मिलती थी, वो भी आधी रियून हो गई थी, क्योंकि सोशल मीडिया पर सब लोग रिकॉर्ड कर करके डाल देते थे, जिसकी वजह से हर एक चीज़ें हमें एक्सपोज होती हुई दिखाई दे गई। एंड WWE के अंदर और Wrestling के अंदर हमें सारी चीज़ें एक्सपोज होते हुए दिखाई दे गई, जिसकी वजह से जो पहले वाला मज़ा था Wrestling के अंदर वो अब हमें नहीं देखने को मिलता है। एंड कितने लोग तो यही थिंग्स समझ के छोड़ चुके हैं जो कि Wrestling स्क्रिप्टेड है और Wrestling को कुछ लोग तो फेक ही मान के छोड़ चुके हैं। सो यार ये सारी थिंग्स मतलब सोशल मीडिया को पूरी बेकार तरीके से मतलब सोशल मीडिया ने रियून कर रखा है Wrestling को। एंड नेक्स्ट वन यहाँ पे सबसे मेजर प्रॉब्लम आता है यहीं पे, जब कोई भी हमें स्टोरी टेलिंग देखने को मिलती है जहाँ पे हमें वो स्टोरी टेलिंग देखने को मिल रही है, बट यहाँ पे जो सुपरस्टार्स होते हैं वही स्टोरी लाइन को फॉलो नहीं करते। वो सोशल मीडिया पे आने के बाद मतलब WWE TV tapings पे तो कुछ और रहेंगे, बट सोशल मीडिया पे आने के बाद वही सुपरस्टार अपने अच्छे खासे कुछ अलग पोस्ट डालने लगते हैं। सो जिसकी वजह से वो सारी थिंग्स भी रियून हो जाती है। तुम इसमें अलेक्सा ब्लिस का उदाहरण ले सकते हो, जैसा कि उन्हें the fiend के अच्छे खासे स्टोरी लाइन में डाला गया था, एंड जहाँ पे वो मतलब अलेक्सा ब्लिस काम कर रही थी बहुत ही अच्छा खासा अलेक्सा प्लेग्राउंड और ये सो हमें उनका रोल देखने को मिलता था, वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग थिंग था। और WWE के अंदर भूतिया वाला कैरेक्टर है, बट हमें सोशल मीडिया पर क्या देखने को मिलता है कि अलेक्सा ब्लिस का हमें अलग ही रूप देखने को मिलता है जो कि उनके रियल लाइफ का था। तो यार मतलब ये सारी थिंग्स रियून करते आ रही हैं धीरे धीरे हर एक चीज़ों को। एंड Wrestling के अंदर तो ये सारी वर्स्ट थिंग बन चुकी है। एंड रिटर्न्स लीक होना, स्पॉयलर्स मिलना, मतलब ये सारी चीज़ों को बेस्ट एग्जांपल दूँ, जब हमें 2004 में देखने को मिला था गोल्डबर्ग वर्सेस जो कि ब्रॉक लेसनर का मैच एंड वहाँ पे सोशल मीडिया पे सबको मालूम पड़ गया था कि गोल्डबर्ग एंड ब्रॉक लेसनर दोनों कंपनी छोड़ को जाने वाले हैं। सो उसके बाद जो पब्लिक का हमें रिएक्शन देखने को मिला था, तुम समझ सकते हो, वो अगर मैच जो जो देखा रहेगा तो उस थिंग से हम लोग समझ सकते हैं कि हमें सोशल मीडिया का वहाँ से इफेक्ट कितना अच्छा खासा देखने को मिल गया था एंड Wrestling को रियून करना शुरू हो गया था वहाँ से। एंड यहाँ पे बहुत सारी ऐसी ऐसी थिंग्स हमें देखने को मिल चुकी है। सो यार जिससे कह सकते हैं कि सोशल मीडिया बहुत ही खतरनाक तरीके से हमारा Wrestling कल्चर को जो रियून कर रहा है, तो यार अभी बहुत ही ज़्यादा वर्स्ट हो सकता है एंड आगे भी चल के ऐसा ही होता रहेगा, जो कि मे बी मुझे लगता है कि बेकार थिंग्स है। सो वेल आपके ओपिनियन से क्या लगता है कि सोशल मीडिया कितना डिस्ट्रॉय कर रहा है Wrestling कल्चर को एंड इस Wrestling में जो हमें देखने को मिलता था प्रो Wrestling इंडस्ट्री के अंदर, सो इन सारी चीज़ों को कितना अफेक्ट कर रहा है, इन कंपनीज़ को कितना अफेक्ट कर रहा है WWE and AEW को। सो ये सारे बहुत ही ज़्यादा मेजर मेजर प्रॉब्लम्स हो जाते हैं Wrestling को। सो वेल आपका ओपिनियन मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो यार लाइक डिसलाइक शेयर सब्सक्राइब जो भी करना है कर सकते हो। एंड सो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन। समय की मार है या मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने RKO था लगाया।